अब रुक कर लेते हैं लखनव का क्योंकि चुनावी मौसम है और सबसे जादा नजर जो थी वो उत्तर प्रदेश राज्ये में थी संजीव सिंग हमारे साथ लखनव से जुड़े हैं संजीव जी बजट को लेकर किस तरह की प्रतिक्रिया नजर आ रही है क्योंकि चुनाव क ये मौसम में उमीद की जा रही थी कि शायद कुछ बड़ा अनॉंस्मेंट हो सकता है उत्तर प्रदेश को लेकर लेकिन जिस तरह से जब बजट आया है तो इसको लेकर कुछ वर्गों में खुशी है तो कुछ वर्गों में गम भी है यानि कि जैसे किसान है उनके लिए काफी फायदे मन जा लेकि युवाओं की अगर बात की जाए रोजगार एक सबसे बड़ा मुद्दर है हमारे साथ क पचा हमारे साथ कशो लिए कि किसानों की बात की गई है किसानों को सबस्कीन पीड़ी में गए लेकिन आगा युवा है और इसके अलावा जो है सिछा जो है जो है सिखनेकर जो शिखना उसके जोड़ दिया गया इसकुर कि किस्ता पुशना सब्सक्राइब नहीं है, बस यह है, अपने मनमानी करना है, कोई भी रिजल्ट आ रहे हैं, बेरोज़गार ये को बड़ा मुद्दा रहेगा, संजीव जी साथ-साथ मैं ये भी समझना चाहूंगी, जिस तरह से शेयर मार्केट, आज हमने देखा कि अब आम आदमी भी शेयर मार्केट में इंविस्ट करने लगा है, और शेयर मार्केट के अगर बात की जाए, तो तीन टेक्स देने पड़ते हैं, सिक्यूर्टी ट्रांजेक्शन टेस्ट, लॉंग टर्म कैपिटल गेन और साथ-साथ जो आप इंकम टेक्स देते हैं, शेयर मार्केट के साथ-साथ क्रिप्टो करेंसी को भी लेकर 30% टेक्स, इसको लेकर युवाओं का क्या कुछ कहना है? प्रिप्टो कि मार्केट की बारिक्स ट्रॉडने राशक के साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-सा-थ-साथ-स-फिस पहें 500-500-500,000,000,000 43,000-1000,000.000 तो निचुने पर शेयर मार्केट्ष में 50,000,000 द और साथ जाएर मार्केट के वाँकिट्टॉ तो बेशक संजीव जी कही न कही निराश नजर आ रहा है आम आदमी और युवा की अगर बात की जाए तो नौकरी को लेकर लगातार सवाल उठा रहा है शुक्रिया संजीव दितमा मैं तुपून जानकारी के लिए